आप सबका अभिनंदन और स्वागत। मैं Anuradha Sharda आप सबका धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल्स Spotify और यूट्यूब दोनों को सराहा और अपने कमेंट्स, अपने सजेशन वहाँ दिए। आज हम बात करने जा रहे हैं द्वितीय भाव की और द्वितीय भाव में बैठे सभी ग्रहों की। द्वितीय भाव हमें बहुत कुछ बताता है, तो आए देखें द्वितीय भाव हमें किन किन चीजों से अवगत करवाता है। यदि हम द्वितीय भाव को देखते हैं तो द्वितीय भाव आपके परिवार के बारे में बताता है, बताता है कि आप किस प्रकार के परिवार से आए हैं या आपका आपके परिवार के प्रति क्या लगाव है। तो जो ग्रह इस द्वितीय भाव में बैठता है वो आपका आपके परिवार के बारे में भी बहुत कुछ बताता है। द्वितीय भाव वित्त का भाव है, तो एसेंशियली जब हम किसी भी कोई भी हमसे पूछता है कि भाई हमारा फाइनेंस कैसा रहेगा, तो हम डेफिनेटली द्वितीय भाव को देखते ही हैं कि आपके जीवन का जो अक्यूमुलेटेड वेल्थ है, जो आपने पूरा, चाहे वो हम उसको रुपया पैसा बोलें या हम उसको गहने आदि ये सब बोलें, तो द्वितीय भाव ऑब्वियसली हमें देखना पड़ता ही है और उससे हमें बहुत अच्छा जीवन का मालूम पड़ता है कि इस व्यक्ति के फाइनेंसेस कैसे रहेंगे, स्पेशली उसके दशा अंतरदशा में। यदि उसको कोई एक मैलेफिक प्लैनेट दिख रहा होता है तो उसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, जिद्दोजहद करना पड़ता है। यही यदि द्वितीय भाव को कोई एक बेनिफिक प्लैनेट दिखता है तो अपनी दशा अंतरदशा में वो शुभ ग्रह बहुत सुंदर रिजल्ट्स दे देता है और आपको धनार्जन, चाहे वो आपको रुपया पैसे हो और या गहने हो, ये सारी चीजें दे देता है। द्वितीय भाव आपके संस्कारों के बारे में भी बोलता है। तो यदि द्वितीय भाव पर अच्छी दृष्टि है, अच्छे ग्रहों की दृष्टि है, तो ऐसी स्थिति में आपके जो संस्कार हैं, जो आपने अपने परिवार से ग्रहण करे हैं, अब यहाँ हम ये भी कह सकते हैं कि परिवार वाले हमेशा डेफिनेटली हर सामान्य तौर पर जनरली हम अपने परिवार से या हमारे परिवार वाले, हमारे माता-पिता हमें अच्छे संस्कार ही देना चाहेंगे, लेकिन वो तो अपनी कुंडली पर भी डिपेंड करता है कि द्वितीय भाव में आपका पापी ग्रह बैठा है या वो ग्रह बैठा है जो कि आपको अच्छे संस्कार ग्रहण करने की क्षमता देता है। यदि पापी ग्रह बैठा है तो परिवार भी बहुत अच्छा होगा, लेकिन ये हो सकता है कि आपको शनि बैठा है तो हो सकता है कि आपने उतने ही संस्कार ग्रहण करे हैं जितने कि आपको जरूरत है, क्योंकि शनि आपको सीमित करता है। मंगल बैठा है तो हो सकता है कि आपको जो काम करने की शक्ति या उत्तेजना है वो आपको संस्कार में अपने परिवार से मिला है, तो ये या गुरु बैठा है। सामान्य तौर पर लोग कहते हैं कि कारको भावनाशाय, गुरु यदि द्वितीय भाव में बैठ जाए तो लोग कहते हैं कि वहां के कारक नष्ट होते हैं। लेकिन यदि रेलेवेंट डिविजनल चार्ट देखेंगे और उसमें भी गुरु लग्न पर बैठे हैं या उसी भाव का द्वितीय भाव या जिस भाव को वो रिप्रेजेंट करते हैं वहां पर बैठे हैं, तो कारको भावनाशाय डेफिनेटली ऑपरेट करेगा। और ऐसी स्थिति में यदि हम डी ट्वेंटी फोर देखें, क्योंकि हम आगे चल के ये भी देखेंगे कि गुरु की Second house जो है वो आपकी शिक्षा को भी रिप्रेजेंट करता है, तो ऐसी स्थिति में गुरु आपकी शिक्षा में भी अड़चन डाल सकता है, स्पेशली यदि वो पापी ग्रहों से डी टेन, डी ट्वेंटी फोर और डी वन दोनों में दृष्ट हो। गुरु आपको स्किल्स देते हैं, सॉरी सेकंड हाउस जो है वो आपके स्किल्स यानी कि जो आपकी रचना, आपकी जो कलाएं हैं या आपका, आपकी जो वैल्यूज हैं वो आपको बताते हैं। तो जो स्किल्स आप में, यदि यहाँ पर Second house में कोई एक बेनिफिक प्लैनेट है तो आपके जो स्किल्स है वो सौम्य स्किल्स होंगे। आप पेंटिंग, म्यूजिक आदि इन सब चीजों पे बहुत काम करेंगे। और यदि यहाँ पर एक मैलेफिक या क्रूर ग्रह सूर्य बैठा है तो आपको उत्तेजना देगा, आपको पराक्रम करने की भावना देगा, क्योंकि वो मैलेफिक ग्रह है। और वो Second house आपके, आपके वैल्यूज का भाव है। आप अपने आप का मूल्यांकन किस दृष्टि से करते हैं, किस मापदंड पर करते हैं, ये बताता है। तो यदि Second house में एक बेनिफिक प्लैनेट बैठा है या एक तेजस्वी प्लैनेट बैठा है जो कि एक बेनिफिक से डेफिनेटली दृष्ट है, ऐसी स्थिति में आपको अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस होगा और जो भी आपको आता है आप भली भांति लोगों के सामने रखने में सक्षम भी होंगे। तो अब गुरु जो है और अब जो Second house है वो आपके एडुकेशन को भी बताता है, किस प्रकार का एडुकेशन होगा वो प्लैनेट से भी हमें मालूम पड़ता है। फिर Second house जो है वो आपकी स्पीच को बताता है। यहाँ फिर हम एक चीज देखें कि एक तो Second house कौन सी राशि में आता है वो भी मैटर करता है। यदि Second house किसी का आ गया आपके मिथुन राशि में, ऐसी स्थिति में वो third house of the natural zodiac हो गया कालपुरुष कुंडली का, और साथ ही वहां पर वाक शक्ति भी आ जाती है। तो ऐसी स्थिति में जो चीज बहुत स्ट्रांगली उभर कर आती है, जो प्लैनेट वहां बैठता है, वो आपके बोलचाल की भाषा और आप अपने आप को दूसरों के सामने किस तरह से प्रेजेंट करते हैं वो भी बताता है। यदि Second house किसी का धनु लग्न वालों के लिए डेफिनेटली वो मकर राशि हो जाती है, तो वहां वेल्थ की इंपॉर्टेंस ज्यादा हो जाती है। और यदि शनि बैठा है या शुक्र बैठा है तो डेफिनेटली वेल्थ का कारक बहुत स्ट्रांगली हो जाता है। इसी प्रकार यदि Second house यदि आपके कुंडली का सिंह राशि हो जाती है, यानी कि कर लग्न वालों के लिए, ऐसी स्थिति में वहाँ जो ग्रह बैठा है वो आपके फैमिली वैल्यूज, आपके फैमिली ट्रेडिशंस, इस पर बहुत ज्यादा जोर देते हैं, क्योंकि सिंह राशि आपके दादा दादी, नाना नानी और आपके बच्चों और आपके संस्कार, चाहे वो पूजा पाठ की तरफ हो, चाहे वो मंत्र शुद्धि की तरफ हो, आपकी मंत्रणा आदि, इन सब पर भी बहुत जोर देता है। तो हमें ये भी देखना बहुत जरूरी है कि वो Second house जो है वो कौन सी राशि में आकर आपके लिए लगता है। फिर हम जब द्वितीय भाव की बात करते हैं तो द्वितीय भाव आपकी आईसाइट का बहुत सुंदर को बताता है। तो द्वितीय भाव में जो ग्रह होते हैं, स्पेशली यदि वो सूर्य या चंद्रमा हो, तो ऐसी स्थिति में वो आपको आँख में पीड़ा भी दे सकते हैं। Second house को द्रेष्काण में, त्रिकाण में बोला गया है कि वो राइट I को नोट करता है। तो ऐसी स्थिति में यदि सूर्य वहाँ बैठा हो या चंद्रमा वहाँ बैठा हो तो हम कह सकते हैं कि राइट I में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ सकती। और ये चंद्रमा या सूर्य पीड़ित भी हो तो ऐसी स्थिति में अपने दशा अंतर दशा प्रत्यांतर या द्वितीय भाव की का जो लॉर्ड है उसके दशा अंतरदशा प्रत्यांतर या वो जिस क्रूर ग्रह से दृष्ट हो रहा है उसके दशा अंतरदशा प्रत्यांतर में संभव है कि वो आपको आई इश्यूज भी दे दे। फिर हम एडमिनिस्ट्रेशन भी द्वितीय भाव से देखते हैं। आप किस तरह से चीजों को मैनेज करते हैं, आपकी आपकी सृजनात्मक शक्तियाँ तो हम तृतीय भाव से देखते हैं, लेकिन कोई भी चीज को हम कितनी भली भांति मैनेज कर सकते हैं, स्ट्रक्चराइज कर सकते हैं, एक फॉर्म दे सकते हैं, क्योंकि कालपुरुष कुंडली में द्वितीय भाव जो है वो पृथ्वी तत्व है, यानी कि किसी भी चीज को एक फॉर्म देना। तो जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी किसी चीज को एक फॉर्मूला में डाल के उसके साथ काम करने की क्षमता आपको द्वितीय भाव देता है। और जब हम द्वितीय भाव की बात करते हैं तो हेल्थ इश्यूज भी हम द्वितीय भाव को देखते हैं, और द्वितीय भाव मारक स्थान भी कहा गया है। तो जो भी प्लैनेट यहाँ बैठता है, यदि क्रूर ग्रह हो तो वो अपनी अपनी दशा अंतरदशा या प्रत्यांतर, या जैसे मैंने बताया कि Second house के लॉर्ड के दशा अंतरदशा प्रत्यांतर, या जो उसको एस्पेक्ट कर रहा है उसकी स्पेशली मैलेफिक उसको जो एस्पेक्ट कर रहा है उसकी दशा अंतरदशा प्रत्यांतर में हेल्थ इश्यूज आपको दे सकता है। डिपेंड करता है कि कौन सा ग्रह है। यदि हम गुरु ले जो द्वितीय भाव में बैठा है, स्पेशली एरीज लग्न वालों के लिए, तो ऐसी स्थिति में एरीज लग्न वालों के लिए द्वादश भाव का भी स्वामी हो जाता है। तो अपने समय में और जाके वो बैठ जाता है द्वितीय भाव में, तो अपने समय में वो डेफिनेटली आपको कोई ना कोई इश्यूज ऐसे दे सकता है जिससे कि आपका एक्सपेंशन फैक्टर भी काम में आए।
और फिर अंतिम में Second House जो है आपको फूड बताता है। तो इसी बात पे कि यदि गुरु वहाँ बैठा है Second House में तो आप ऐसी फैटी एसिड्स या फैटी फूड्स खा सकते हैं, तेल, अच्छी चिकनी पदा, चिकने पदार्थों वाला खाना या मीठा बहुत ज़्यादा खा सकते हैं, जिसके कारण आपको बहुत हेल्थ इश्यूज हो और आपकी तबीयत भी खराब हो सके। तो ये चीज़ हमें ध्यान देनी चाहिए। Second House में जो भी प्लैनेट बैठा होता है वो डेफिनेटली बताता है कि आप किस प्रकार का खाना पसंद करेंगे। तो शुक्र बैठा है तो वो आपको रसीला, खट्टा ये सारा खाना पसंद करवाएगा। यदि चंद्रमा बैठा है तो डेफिनेटली तो वो आपको नमकीन खाना पसंद करवाएगा। सूर्य बैठा है तो आपको तेज खाना जिसमें गर्म खाना हो वो पसंद करवाएगा। शुक्र बैठा है तो वापस यही बोलूंगी कि वो आपको गर्म खाना और फ्रेश फ्रूट फूड एंड खट्टा ऐसी खा, ऐसे चीजें आपको पसंद कराएगा। गुरु आपको डेफिनेटली मीठे की ओर लेकर जाएगा। यदि बुध बैठा है तो आंवला जिसमें कि सभी रस हैं ऐसा खाना पसंद करवाता है। शनि आपको पिपरमिंट का जो स्वाद होता है एस्ट्रिंजेंट या फिर जो जला खाना होता है वैसा खाना, जिनको कुछ कड़क या जिस यदि गर्म लाल आदि ऐसे चीजों की ओर आपको ज्यादा सिका हुआ आदि इस तरफ की ओर लेकर जाता है। और यदि मंगल किसी का बैठ जाए Second House पे या सेकंड लॉर्ड को दृष्ट करे तो ऐसा जो व्यक्ति है वो डेफिनेटली तेज खाना यानी कि तीखा खाना पसंद करता है। तो ये सारी चीजें भी हम Second House से बखूबी देख सकते हैं कि कौन सा ग्रह Second House में बैठा है और क्या देता है। आए हम कुछ ग्रहों के बारे में बात करें कि यदि Second House में सूर्य होता है तो मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि वो आई इश्यूज स्पेशली यदि उसको पापी ग्रह दृष्ट करते हो तो वो दे सकता है। Second House में यदि सूर्य बैठा हो तो व्यक्ति को थोड़ा सा इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि वो लोगों के साथ या हायर अथॉरिटीज के साथ बहस ना करे, जिसके कारण उसको आगे चलकर टैक्सेशन आदि इन सब विषय में प्रॉब्लम्स न आए। यदि सूर्य आपका शुभ ग्रह से दृष्ट है तो ऐसी स्थिति में आपको संस्कार बहुत अच्छे देता है, आपको अपने जीवन पथ पर चलने की प्रेरणा भी बहुत सुंदर देता है और आपकी, आपको ऐसे ओहदों पर बैठाता है जहां पर आपको बहुत अच्छा नाम भी मिले। लेकिन यदि आपकी वाणी में कटुता है, आपकी वाणी में अत्यधिक शासन है, तो ऐसी स्थिति में आपको टैक्स आदि कर और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में या गवर्नमेंट एजेंसीज के कारण बहुत प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप अपनी वाणी को भी संयम में रखें। यदि आ, हम चंद्रमा की ओर चलते हैं तो चंद्रमा जो है वो आ, आपकी नेत्रों को भी बताता है और चंद्रमा भी यदि दृष्ट पापी ग्रह से हो तो वो आपके नेत्र में प्रॉब्लम्स दे सकता है।
चंद्रमा आपके खाने के लिए, जैसे मैंने बताया कि वो आपको सॉल्टी फूड की ओर लेकर जाता है, और चंद्रमा यदि Second House में हो तो आपके फाइनेंसेस जो है वो बढ़ते बढ़ते रहते हैं, लेकिन आपके पास सॉलिड अमाउंट्स भी रहते हैं, क्योंकि चंद्रमा काल पुरुष कुंडली के द्वितीय भाव में उच्च का होकर बैठता है। तो फाइनेंसेस लोगों को शायद मालूम पड़े या ना पड़े, लेकिन आपके पास अच्छे खासे फाइनेंसेस भी रहते हैं। पढ़ाई लिखाई में आपका मन शायद थोड़ा कम रुझान आता हो, लेकिन किसी भी चीज, किसी भी एक्स्ट्रा स्किल को सीखने में आपकी पूरी पूरी क्षमता भी रहती है। जब गुरु की बात करते हैं, यदि द्वितीय भाव में गुरु विद्यमान हो तो जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया कि हमें कारको भाव नाशाय के लिए एक रेलेवेंट डिविजनल चार्ट्स भी देखने चाहिए। गुरु द्वितीय भाव का आपको फाइनेंसेस अच्छा देता है। बोलते समय आपकी शक्ति में, वाणी में एक गंभीरता होती है, ताकि लोग आपकी इस वाणी की कदर भी करें और उसका लोहा भी माने। गुरु जब द्वितीय भाव में बैठा होता है तो दो, छह और दस सभी इस त्रिकोण को देखने के कारण वो आपके जॉब को भी सिक्योर करता है और आपकी लाइफ को भी बहुत आगे सुंदर बनाता है। स्पेशली जब गुरु अपने ही <clears throat> लग्न के लिए, आ, मीन लग्न के लिए बैठा हो, तो ऐसी स्थिति में ये बहुत सुंदर रिजल्ट्स, आर्थिक रूप से बहुत सुंदर रिजल्ट्स देता है और आपको इतना सक्षम बनाता है कि आप आगे बढ़कर इन चीजों में काम करें। यदि गुरु आपके लिए भरणी नक्षत्र में, मीन नक्षत्र वाल, लग्न वालों के लिए स्पेशली ये बैठ जाए, तो आपको गूढ़ रहस्यों द्वारा काम करने का और पैसा कमाने का भी, धनार्जन करने की भी शक्ति देता है। फिर हम आगे बढ़ते हैं बुध की ओर। बुध यदि आपके द्वितीय भाव में बैठा तो ऐसी स्थिति में बुध आपके लिए बहुत आ, सारी जो स्किल्स हैं वो आपके लिए, और आप बहुत डायनामिक होंगे, आप पढ़ने में बहुत तेज, तेज होंगे, आपकी जो क्षमता होगी वो बहुत स्ट्रांग होगी पढ़ाई के दृष्टिकोण से और आर्थिक दृष्टिकोण से भी, क्योंकि बुध को ऐसा माना गया है कि वो आर्थिक दृष्टिकोण का जो प्लैनेट है वो उसका वो दृष्टिकोण बहुत स्ट्रांग है और हर समय कुछ सीखना, कुछ आ, समझने की जो चाह है, लालसा है, वो बुध में बहुत स्ट्रांग होती है, स्पेशली जब वो द्वितीय भाव में होता है। और आपको बोली में भी ये बुध बहुत सुंदर और एक लुभावनापन जिसके कारण लोग आप आपको मजाकिया स्वभाव, वो भी बुध आपको द्वितीय भाव में बैठने से दे सकता है, क्योंकि कुमार अवस्था में वो बहुत सुंदर बात भी कराना सिखाता है। शनि, यदि किसी के शनि देव द्वितीय भाव में बैठे हों तो वो व्यक्ति बहुत टू द पॉइंट बात करता है और बहुत ज्यादा अतिशयोक्ति उसमें किसी भी चीज को अतिशयोक्ति से वर्णन करने की उसमें क्षमता नहीं होती। लेकिन एक बात है कि वो जो भी बोलता है न्यायप्रिय होकर बोलता है और हर किसी के साथ सही बात करने की कोशिश करता है। ऐसी स्थिति में संभव है कि आप अपनी परिवार वालों के साथ थोड़ा दूरी बना लें, क्योंकि आप जो भी बोलेंगे आप एक न्याय के दृष्टिकोण से बोलेंगे और हो सकता है कि उन लोगों को ये बात नहीं समझ में आए। शनि क्योंकि द्वितीय भाव में बैठा है तो हो सकता है कि आपकी पढ़ाई में भी, एजुकेशन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। जब हम मंगल की बात करते हैं, यदि मंगल आपका द्वितीय भाव में बैठा है तो ऐसी स्थिति में ये मंगल आपको ऊर्जा देता है कि जाएँ, कुछ करें, अपने धन कमाएँ और अपने परिवार वालों के लिए कुछ करें, अपने संस्कारों के लिए लड़ें या अपने वैल्यू सिस्टम के लिए भी आप भरसक प्रयत्न करें। मंगल वहाँ बैठ जाता है तो यदि उस वो पापी दृष्टियों, पापी ग्रहों से दृष्ट होता है तो आपको परिवार वालों से भी लड़ा सकता है। अब हम शुक्र पर आते हैं। शुक्र की पोजीशन द्वितीय भाव के लिए एक बहुत सुंदर पोजीशन है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो काल पुरुष कुंडली का जो द्वितीय भाव है वो शुक्र का भाव है। तो ये सारी जो चीजें हैं, चाहे वो आपके स्किल्स हों, चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटी हो, चाहे वो आपको धनार्जन हो, चाहे वो परिवार हो, चाहे वो अपना स्वयं का मूल्यांकन करना हो, ये सारी चीजें शुक्र बहुत बखूबी से निभाता है। साथ ही शुक्र को धन देने का प्लैनेट माना गया है। तो शुक्र यदि द्वितीय भाव में बैठ जाए तो आपको बहुत असीम धन देता है, लेकिन उसके लिए ये शुभ ग्रहों से भी दृष्ट होना आवश्यक है। और साथ ही पापी ग्रह यदि इसको न देखें तो भी ये बहुत सुंदर रिजल्ट्स देता है। तो आए हम कुछ चार्ट्स में इन फंडामेंटल्स को देखें और फिर देखें कि वो इन चार्ट्स में किस तरह से काम करते हैं। सुभाष चंद्र बोस के लिए उनका जो मंगल है वो लग्नेश यानी कि मेष लग्न का स्वामी होकर द्वितीय भाव में बैठा हुआ है। उनकी वाणी में एक गंभीरता थी, गर्मी थी, जिसके कारण लोग उनकी वाणी को सुनते भी थे और उनका लोहा भी मानते थे। एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटी जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो सुभाष चंद्र बोस जी की बहुत ही अच्छी थी, जिसके कारण इंडियन नेशनल कांग्रेस ने भी इन्हें एक बहुत अच्छा पद भी दिया था। फैमिली वैल्यूज बहुत ही अच्छे फैमिली से और बहुत ही जाने माने फैमिली से इनका संबंध था और इसके कारण ये बहुत ऊँचे पद पर भी पहुँचे। द्वितीय भाव में मंगल यदि बैठा हुआ है और बहुत स्ट्रांग होकर बैठा हुआ है, ऐसी स्थिति में ये मंगल उन्हें एक स्मरण शक्ति देता है, उन्हें किसी भी चीज को पढ़ना, करना और उसे बहुत अच्छे से प्रोसेस करने की भी एबिलिटी देता है, जिसके कारण सुभाष चंद्र बोस जी ने बहुत आगे तक पढ़ाई भी करी और गवर्नमेंट सर्विसेज तक भी के एग्जाम्स भी अपने समय में बहुत सुंदरता से पास भी करे और उसमें रैंक भी लिया। इनके चार्ट में एक बहुत विलक्षण बात है कि दो बेनिफिक्स और दो मेलेफिक्स एक दूसरे से स्क्वायर में बैठे हुए हैं, यानी इनका द्वितीय भाव, षष्ठम भाव, अष्टम भाव और जो एकादश भाव है उसमें चार ग्रह हैं और ये चार ग्रह आपस में एक दूसरे की सहायता भी करते हैं। इस पर मेरा एक वीडियो है, यदि आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो भी आप देखिए, उसमें भी आपको बहुत सारे क्लूज मिलेंगे। फिर हम चलते हैं सुनील ग्रोवर के चार्ट पर। सुनील ग्रोवर के चार्ट में यदि आप देखें तो यहाँ उनके द्वितीय भाव में कर्क लग्न की कुंडली होने के कारण तृतीय भाव का स्वामी बुध और द्वादश भाव का स्वामी बुध बैठा हुआ है। ये बुध वृषभ राशि से मंगल द्वारा दृष्ट है और उनकी आवाज में उन्हें एक जोर देता है और लुभावनापन भी देता है, जिसके कारण इन्होंने वर्ल्ड ऑफ कॉमेडी में अपना नाम कमाया और साथ ही देश विदेश से बहुत वित्त भी कमाया, धन भी कमाया। और अब हम चलते हैं गुरु की ओर। द्वितीय भाव में बैठा हुआ गुरु शीला लीला सेठ के चार्ट में हम ये देखते हैं कि गुरु जो है ये अष्टमेश और एकादश भाव का स्वामी है। जनरली वृषभ लग्न की कुंडली के लिए गुरु को बहुत सुंदर नहीं माना जाता है, लेकिन इस गुरु ने पुनर्वसु नक्षत्र में बैठकर उनके लिए बहुत सुंदर रिजल्ट्स दिए हैं, क्योंकि पुनर्वसु माता का नक्षत्र होता है और उन्होंने जो भी लॉज फॉर्म करने के लिए मदद करे, वो चाहे अ, अ, तलाक के लॉज हों या फिर लेडीज के लिए सुरक्षा के लॉज हों, उन सारी बातें पर उन्होंने बहुत काम किया और अपने लिए बहुत नाम भी कमाया। इनके इन सब बातों पर और इनके इन विचारों के लिए ये बहुत फेमस भी हुई और इंडिया की फर्स्ट जज थी जिन्होंने, लेडी जज थी जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपने बहुत सारे वर्डिक्ट्स भी दिए। फिर हम आगे बढ़ते हैं ए आर रहमान पर। जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि यदि Second House में Venus विद्यमान हो तो वो व्यक्ति बहुत धन कमाता है और स्पेशली देखिए ये गुरु से उच्च का रेट्रोग्रेड गुरु अष्टम भाव से दृष्ट कर रहा है जो कि लग्नेश भी है। ऐसी स्थिति में उन्होंने बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड, सामान्य स्थिति और बहुत जीवन में बहुत अथक परिश्रम, मेहनत और बुरी परिस्थितियों का सामना करते हुए अपने जीवन की गाड़ी को आगे बढ़ाया। और जब इन्होंने धन कमाना शुरू किया तो फिर इनके स्किल्स के कारण, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि शुक्र फाइन आर्ट्स भी बताता है और आपके डांसिंग, एक्टिंग, ये सारी कलाओं को भी हम शुक्र से देख सकते हैं। तो उन सारे स्किल्स के कारण इन्होंने अपना नाम और बोलबाला पूरे दुनिया में, केवल इंडियन लेवल पर ही नहीं, पूरी दुनिया में कमाया।
आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के चार्ट को। यहाँ ये बात पूरी अच्छी तरह से चित्तार्थ होती है कि शनि यदि द्वितीय भाव में बैठ जाए और इनके चार्ट में तो वो अपने ही भाव, अपने ही राशि मकर राशि में, क्योंकि चार्ट जो है वो धनु लग्न का है मनमोहन सिंह जी का, तो ऐसी स्थिति में वो बोलते भी कम है, लेकिन उनका जो थॉट प्रोसेस है वो फाइनेंशियली ही सेड कि एक विजर्ड है, वो उनका नाम और उनकी दूरदर्शिता जो है वो फाइनेंस की दुनिया में एकदम जान लोहा मानने वाली बात कही जाती है। साथ ही उनको मंगल जो कि पंचम भाव का स्वामी है वो दृष्ट करता है, एबिलिटी टू सी चेंजेस और क्राइसिस मैनेजमेंट किस तरह करना चाहिए, ये मनमोहन सिंह जी ने नरसिम्हा राव जी के पीरियड में बहुत सुंदरता से दिखाया था। अष्टम भाव का स्वामी जो कि वित्त पर भी बात करता है और साथ ही वो चंद्रमा भी है, तो ये चंद्र जब शनि को देखता है तो वो उनको बहुत सारे सुंदर रिजल्ट्स डेफिनेटली देता है। शुक्र, जैसे मैंने आप लोगों सबको बताया कि वो धन का कारक है और उनको देता है। और प्रिंसिपल्स की, मॉरल वैल्यूज की जब हम बात करें तो मनमोहन सिंह जी फाइनेंशियल वर्ल्ड में और पॉलिटिकल वर्ल्ड में अपने मॉरल वैल्यूज के लिए बहुत स्ट्रांगली जाने जाते हैं। और मजे की बात तो ये है कि इनका उत्तर आषाढ़ नक्षत्र में शनि विद्यमान है, जो कि आपको हाई मॉरल ग्राउंड देता है, आपको धैर्य देता है और आपको धर्मनिरपेक्ष बनाता है। तो डेफिनेटली तो डेफिनेटली बताएं कि आपके चार्ट में द्वितीय भाव में कौन सा प्लैनेट बैठा है और वो किस तरह से व्यवहार कर रहा है। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए।
बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, उन पर कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।